नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल करियर पॉइंट पे। और आज हम लोग देखने वाले हैं दोस्तों बिहार SI का जो आपका फॉर्म आया है, इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें, आपको कौन-कौन से बुक पढ़ना है, किस अनुसार से आपका सिलेक्शन होगा, है ना, क्या-क्या आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। तो हम लोग पूरा आज SYLLABUS देखेंगे बिहार SI के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और हमारे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके, क्योंकि आज रात नौ बजे से नौ बजे से आपका BPSC का टेस्ट स्टार्ट हो रहा है और कल, कल नौ बजे से आपका बिहार SI का टेस्ट स्टार्ट हो रहा है। और ये पीटी का फुल टेस्ट आपको चलेगा। टोटल जितने प्रश्न आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिस अनुसार से एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इस अनुसार से आपका ये टेस्ट आपको कराया जाएगा डेली बेसिस पे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। देखिए, सबसे पहले आपको बता दें कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग यानी कि Bihar police subordinate service commission BPSSC। आगे देखिए, आपको बता दूं इसमें कि दोस्तों यहाँ आपको डेट दिया गया है। अगर अभी तक आप फॉर्म नहीं डाले हैं बिहार SI का तो आपके पास अभी भी दो दिन टाइम है, आप फॉर्म भर सकते हैं। जो आपका ऑनलाइन जो स्टार्ट हुआ था सोलह आठ दो हज़ार बीस से, आपका जो अंतिम तारीख है वो चौबीस नौ दो हज़ार बीस। तो आज तारीख है आपका बाईस, तो आपके पास दो दिन समय है, तो दो दिन में आप अपना फॉर्म को फिलअप कर ले। चलिए आगे देखते हैं, आपको बताया गया है इसमें क्या-क्या। देखिए यहाँ पे सबसे पहले विज्ञापन संख्या आपको ध्यान रखना है कि तीन बटा दो हज़ार बीस। ठीक है, विज्ञापन संख्या आपका कितना है, तीन बटा दो हज़ार बीस। और यहाँ दो पोस्ट है, बिहार अवर निरीक्षक और प्रार-, प्रारक्ष अवर निरीक्षक, यानी कि सर्जेंट का और एसआई का आपको पोस्ट है। और ये लेवल सिक्स का है। आपको जो रुपया मिलेगा वो पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर के एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक। और रिक्तियों की जो संख्या है बिहार SI यानी दरोगा का उन्नीस सौ अंठानवे और सर्जेंट का जो पोस्ट है वो दो सौ पंद्रह पोस्ट है। आगे इसमें बताया गया है, हम्म, आगे देखिए दोस्तों, चलते हैं आगे। जो मेन मेन पॉइंट है वो मैं आपको बताते चलूँगा और लास्ट में, लास्ट में आप सभी को बताऊंगा कि आपको कौन से बुक परचेज करना है और कौन से बुक को पढ़ना है, जिससे आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आपका हो जाए, पीटी भी हो जाए और आपका मेंस भी क्लियर हो जाए। ठीक है, हाँ, तो आप पूरा देखिएगा, शुरू से अंत तक देखिएगा, ठीक ना दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं। इसमें आपको बताया गया है कि जो देखिए परीक्षा होगा ना, ये दो प्रकार का परीक्षा होगा। सबसे पहले होगा लिखित प्रतियोगिता परीक्षा। आयोग द्वारा सभी अभ्यर्थियों के लिए संयुक्त लिखित प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी।
लिखित परीक्षा दो चरणों में होगी, है ना। कौन कौन चरण में होगा? प्रारंभिक चरण और मुख्य चरण, यानी कि दो परीक्षा होता है, प्रारंभिक और मुख्य। और इसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा, पीईटी टेस्ट होता है, फिर आपको बनता है फाइनल मेरिट लिस्ट, ठीक है। जैसे ही पीटी पास कीजिएगा फिर आपका मेंस होगा, फिर पीईटी होगा, फिर मेडिकल होगा, तब होगा फाइनल, ठीक है। तो ये चार पांच आपको गुजरना पड़ेगा, ठीक है। अब देखते हैं प्रारंभिक जो परीक्षा होगा इसमें आपको क्या-क्या पूछा जाएगा। तो प्रारंभिक जो परीक्षा होगा इसमें परीक्षा में 200 अंकों का एक पत्र होगा। अंक है आपका 200, लेकिन क्वेश्चन है दोस्तों आपका 100, यानी कि एक क्वेश्चन आपको 2 मार्क्स का हो गया और इसका जो समय है वो 2 घंटे की आपको समय मिलेगी। आगे है कि उक्त पत्र में सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। सामान्य ज्ञान आपको प्रश्न पूछा जाएगा और समसामयिक मुद्दा यानी कि करेंट अफेयर, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है पीटी के लिए। आगे है कि इसमें 30% से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए असफल घोषित कर दिए जाएंगे, यानी कि मिनिमम आपको 30% मार्क्स लाना है तभी आप मेंस के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। मिनिमम ये है, है ना, मैक्सिमम आप कितनों ला सकते हैं, ठीक ना। हम्म आगे कह रहा है कि प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर रिक्तियों के 20 गुना सफल अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा, यानी कि जितने सीट हैं उसका 20 गुना आपको रिजल्ट जारी किया जाएगा मेंस के लिए, ठीक है। हाँ, मेंस के लिए आपको 20 गुना रिजल्ट जारी किया जाएगा कोटि के अनुसार, मतलब कैटेगरी के अनुसार। आगे बताया जा रहा है कि मुख्य लिखित परीक्षा हेतु अर्हता प्राप्त अभ्यर्थियों की प्राप्त संख्या में अनुपलब्धता की दिशा में उक्त अनुपात रूप में किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, मुख्य परीक्षा देखिए आपका किस अनुसार से होगा दोस्तों। तो मुख्य परीक्षा जो होगा यानी मेन परीक्षा जो होगा वो प्रारंभिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने का अवसर प्रदान किया जाएगा, ठीक है। आगे है कि मुख्य परीक्षा जो होंगे इसमें भी दो पत्र होंगे, ठीक है, दो पत्र होंगे। प्रथम जो पत्र होगा वो 200 अंक का होगा और वो होगा आपका सामान्य हिंदी। प्रथम पत्र जो होता है, सबसे पहले जो मेन का एग्जाम होगा वो हिंदी का एग्जाम होगा और वो 200 नंबर का रहेगा और जो टाइम आपको दिया जाएगा 2 घंटा आपको समय दिया जाएगा और जिसमें प्रश्नों की संख्या होगी 100 लेकिन अंक है आपका 200, ठीक है, याद रखिएगा। आगे है कि न्यूनतम अर्हता मतलब मिनिमम आपको 30% इसमें भी लाना है। हिंदी के देखिए देखिए कि क्या शर्त है इसमें कि आपको 30% मार्क्स लाना है हिंदी में, तभी आप पास कीजिएगा और आपका सेकेंड कॉपी चेक होगा, ठीक है। तो आपको हिंदी को पास करना बहुत ज़रूरी है और जो आपका मेरिट लिस्ट बनेगा वो उसमें आपको हिंदी का मार्क्स नहीं जुड़ता है, हिंदी में सिर्फ आपको पास करना रहता है। आगे देखिए इसमें क्या बताया गया है कि न्यूनतम आपको 30% लाना है और अनिवार्य होगा, अन्यथा उन्हें क्या कर दिया जाएगा, अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। यानी आपको पास करना ही करना है। सामान्य हिंदी पत्र का प्राप्तांक मेघा निर्धारण में नहीं जोड़ा जाएगा। मैंने अभी बताया कि इसका मेघा जो बनेगा, लास्ट में जो मेरिट लिस्ट बनेगा, इसमें आपको नहीं जोड़ा जाएगा। अब है कि द्वितीय पत्र जो है ये सामान्य अध्ययन का होगा, ठीक है। और जो जिसमें क्या-क्या पूछा जाएगा सामान्य अध्ययन में, ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, नोट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो सामान्य विज्ञान रहेगा, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से संबंधित क्वेश्चन रहेगा, नागरिक शास्त्र रहेगा यानी कि पॉलिटी से रहेगा, भारतीय इतिहास रहेगा, हिस्ट्री रहेगा, और भारतीय भूगोल रहेगा मतलब इंडियन ज्योग्राफी रहेगा, आपका गणित है, मैथ है, मानसिक योग्यता है यानी रीजनिंग से संबंधित प्रश्न आपको पूछे जाएंगे। ये है आपका मेंस का SYLLABUS, और ये भी जो होगा आपका 200 अंक का होगा। कितने अंक का होगा? 200। और प्रश्नों की जो संख्या होगी दोस्तों वो होगी 100, और जो आपको समय मिलेगा वो मिलेगा 2 घंटा, ठीक है। आगे देखिए, आपको यहाँ काफ़ी इंपॉर्टेंट बात बताया गया है कि जो दोनों चरणों की जो परीक्षा होगी, यानी कि प्रारंभिक परीक्षा और आपका जो मेन परीक्षा, इसमें आपको 0.2 अंक काट लिया जाएगा। अगर आपने क्वेश्चन को गलती करता है, यानी कि इसमें निगेटिव मार्किंग है दोस्तों, है ना, निगेटिव मार्किंग है इसमें, ठीक है, 0.2 अंक इसमें आपको काटा जाएगा। उत्तर पुस्तिका 2 प्रतियों में होगी, जिसकी एक प्रति आयोग के पास सुरक्षित रखी जाएगी। आगे देखिए, इसमें बताया गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है कि मुख्य लिखित परीक्षा के आधार पर रिक्तियों के 6 गुना अभ्यर्थियों का चयन कोटिवार मेघा मेघानुसार शारीरिक दक्षता के लिए किया जाएगा। मतलब क्या हुआ कि 20 गुना तो आपको पीटी में रिजल्ट दिया गया, अब पीटी से पास करके गए आप मेन में, अब मेन में आपको 6 गुना रिजल्ट दिया जाएगा। मतलब मेन में आपको पास किए कर, कर गए और मेन का जो रिजल्ट देगा आपको 6 गुना रिजल्ट देगा, ठीक है। हम्म, आगे चलते हैं, इसमें क्या बताया गया, अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता परीक्षा में मात्र उत्तीर्ण होना आवश्यक है। जैसे ही पीटी होगा, मेन होगा, उसके बाद शारीरिक दक्षता का एग्जाम होगा आपका, और इसमें आपको क्या करना है, सिर्फ आपको परीक्षा में पास करना है, ठीक है। शारीरिक दक्षता हेतु अर्हता प्राप्त अभ्यर्थियों की पर्याप्त संख्या में अनुपलब्धता की दशा में उक्त अनुपात उपयुक्त के रूप में कम किया जा सकेगा। आगे देखिए कि यहाँ मेधा सूची टाई होने पर क्या किया जाएगा। अगर दो बच्चे का मार्क्स अगर आपका बराबर आ जाता है तो इस स्थिति में क्या किया जाएगा, तो यहाँ पे आपको बताया गया है, इसको आप एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। हाँ, ये काफ़ी अच्छे तरीके से बताया गया, इसको एक बार आप देख लीजिएगा पॉज करके, आपको समझ में आ जाएगा, और नहीं आया तो आप कमेंट में बताइए, मैं आपको समझा दूंगा, ठीक है।
अंतिम मेधा सूची के लिए न्यूनतम अर्हता, देखिए यहाँ पे आपको बताया गया अंतिम मेधा सूची के लिए, है ना, ये कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जो आपका इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताते चल रहा हूँ। देखिए अभ्यर्थियों की उम्र सीमा कितनी होनी चाहिए, ठीक है, तो अभ्यर्थियों की जी जो उम्र सीमा होनी चाहिए वो 1 जनवरी 2020 को न्यूनतम जो अनारक्षित कोटि है, मतलब जो आपको जनरल में है, ठीक है ना, उनके पुरुषों के लिए जो न्यूनतम है वो 20 होनी चाहिए और अधिकतम आपका 37 होनी चाहिए जनरल का। जो पिछड़ा वर्ग है, ईबीसी है और अत्यंत ओबीसी और ईबीसी के लिए आपको न्यूनतम 20 वर्ष और अधिकतम आपका 40 वर्ष। अनारक्षित कोटि जो पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो महिलाएं हैं उनकी न्यूनतम 20 और अधिकतम आपका 40 होना चाहिए। आगे है दोस्तों कि अनुसूचित जाति और जनजाति, मतलब कि जो एससी और एसटी हैं, पुरुष और महिलाओं, ये दोनों का जो उम्र है न्यूनतम 20 है और अधिकतम आपको 42 वर्ष दिया गया है। आगे देखिए आपको यहाँ पे दिया गया है कि अब जो आपका पीटी मेंस हो जाएगा तो उसके बाद आपको कितनी ऊंचाई आपको मतलब कितनी आपकी हाइट होनी चाहिए, ठीक ना, कितनी आपकी मतलब फिजिकल आपको होना चाहिए। तो अनारक्षित वर्ग एवं पिछड़ा वर्ग जो पुरुष हैं, ठीक है, इनकी जो ऊंचाई होनी चाहिए 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग है या अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, पुरुषों के लिए 160 होनी चाहिए। और सभी वर्ग के महिलाओं के लिए कितनी होनी चाहिए, तो ऊंचाई 165 सेंटीमीटर और न्यूनतम जो वजन महिलाओं का होना चाहिए वो 48 केजी होना चाहिए। तो ये हो गया आपका हाइट से संबंधित, है ना, पुरुष और महिला का। अब देखिए सिर्फ सीना कितना होनी चाहिए, तो ये सिर्फ पुरुषों के लिए हैं, तो जो अनारक्षित हैं यानी सामान्य वर्ग के हैं और पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष के लिए कितना होना चाहिए, बिना फुलाए आपका 81 सेंटीमीटर होनी चाहिए न्यूनतम, और फुला करके अधिकतम कितनी होनी चाहिए, 86 सेंटीमीटर। फुलाने के बाद सीना में कम से कम 5 सेंटीमीटर का अंतर होना ये अनिवार्य है, ठीक है। तो ये सब बातें को आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि पीटी मेंस होने के बाद ये आपका स्टार्ट हो जाएगा, ये आपको करवाया जाएगा। अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए पुरुषों के लिए कितना होनी चाहिए, तो बिना फुलाए आपका 79 सेंटीमीटर होनी चाहिए न्यूनतम, और फुला करके कितना होनी चाहिए, तो 84 सेंटीमीटर ये आपका न्यूनतम है। चलिए अगला देखते हैं दोस्तों कि फुलाने के बाद कितना होनी चाहिए अंतर, तो 5 सेंटीमीटर का अंतर होना अनिवार्य है। तो ये बात आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए आपका दौड़ की बात आता है, आपको दौड़ना कितना है, है ना, तो पुरुषों के लिए कितनी दौड़ है, तो 1 मील, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा 1 मील आपको दौड़ना है, 6 मिनट 30 सेकंड आपको समय दिया जाएगा, और इससे अधिक अगर आप समय लेते हैं तो आपको असफल घोषित कर दिया जाएगा। ये है आपका पुरुषों के लिए।
अब देखिए आपको महिलाओं के लिए दौड़ कितनी होनी चाहिए, तो छः मिनट महिलाओं को समय दिया गया है एक किलोमीटर दौड़ने के लिए। तो आपको एक किलोमीटर दौड़ना है छः मिनट समय में, ठीक है। इससे ज़्यादा समय लीजिएगा तो आपको असफल घोषित कर दिया जाएगा। अब है कि ऊंची कूद कितनी होनी चाहिए, तो पुरुष के लिए जो ऊंची कूद होनी चाहिए न्यूनतम चार फीट होनी चाहिए और महिलाओं के लिए न्यूनतम तीन फीट होनी चाहिए। लंबी कूद कितनी होनी चाहिए दोस्तों, तो पुरुषों के लिए बारह फीट और महिलाओं के लिए नौ फीट ये लंबी कूद। ये हो गया लंबी कूद और ये हो गया आपका ऊंचाई, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। आगे है कि गोला फेंक भी आपको होता है, तो गोला फेंक कितनी होनी चाहिए, पुरुषों के लिए आपको सोलह पाउंड का गोला मिलेगा, जो न्यूनतम आपको सोलह फीट आपको फेंकना है, सोलह पाउंड का सोलह फीट फेंकना है। महिलाओं के लिए बारह पाउंड का गोला मिलेगा, जिसको आपको फेंकना है दस फीट, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये सब आपका क्राइटेरिया है, इसको आपको पूरा करना पड़ेगा। पुलिस अवर निरीक्षक, देखिए यहाँ पे आपको रिक्त आपको बताया गया है कि कितने पद किस पोस्ट किस जाति के लिए कितने पद आपको दिया गया है। तो अनुसूचित जाति का यहाँ पे आपको अपना देख सकते हैं कि आप किस कास्ट में हैं, उस अनुसार से यहाँ पे आपको सीट दिया गया है। और इधर जो सीट दिया गया है ये महिलाओं का सीट है, जो पैंतीस प्रतिशत इसमें आरक्षण महिलाओं को दिया गया है। तो ये हो गया महिला का सीट और ये हो गया आपका पुरुष का सीट, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे कुछ कुछ और दिया गया, इसको आप लोग पॉज करके देख सकते हैं। जो मेन मेन पॉइंट है उसको मैं आपको बताते चलता हूँ, ठीक है ना। चलिए आगे देख लीजिए। हम्म, इसमें तो मैंने लगभग आपको सब चीज़ बता दिया है। अब देखिए यहाँ पे सर्जेंट का जो पद है, सर्जेंट के पद के लिए कितनी सीट आपको दिया गया है, तो ये आप देख सकते हैं। सर्जेंट के लिए अनुसूचित जाति का चौंतीस, अनुसूचित जनजाति का दो और यहाँ पे आपको दिया गया महिलाओं का। तो आप जिस कास्ट में है आप इसको पूरा तरीके से आप देख लीजिएगा, ठीक है। हाँ, तो ये देखिए दोस्तों कुछ आपका मेन इंपॉर्टेंट जो आपकी बातें थी बिहार एसआई से संबंधित मैंने आपको बताया। अब आपको मैं बताने जा रहा हूं कि आपको कौन सा बुक पढ़ना है पीटी के लिए और मेंस के लिए जो आप क्लियर कर सके, ठीक है। तो देखिए आपको बुक के लिए मैं बता दूं कि आपको कौन-कौन से बुक पढ़ना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको एक जो क्वेश्चन बैंक आता है, ठीक है, क्वेश्चन बैंक आपको ले लेना है, ठीक है। जो पिछले साल आपको दो जितने भी एग्जाम हुए हैं पिछले सालों में, है ना, बिहार दरोगा का, वो आपको एक क्वेश्चन बैंक ले लेना है, ठीक है। हाँ, ये अरिहंत का भी आता है आपको, और भी बहुत सारे प्रकाशन का आता है, तो आपको जो अच्छा लगे आपको मार्केट में मिल जाएगा, नहीं तो आप ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन बैंक आपको लेना बहुत ज़रूरी है। एक आपको प्रैक्टिस सेट लेना है, ठीक है, एक आपको प्रैक्टिस सेट लेना है, ठीक है। तो एक प्रैक्टिस सेट लीजिएगा जिसमें आपको जिस अनुसार से आपका एग्जाम होता है आपको मार्केट में ये भी ईजिली आपको उपलब्ध हो जाएगा। तो एक प्रैक्टिस सेट आपको ज़रूर लेना है। अब देखिए लूसेंट का एक ऑब्जेक्टिव आता है, ठीक ना, लूसेंट ऑब्जेक्टिव बुक आता है, तो ये आप ले लीजिएगा, ठीक है। लूसेंट का ऑब्जेक्टिव बुक ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावे आपको क्या लेना है, तो देखिए बिहार से संबंधित आपको कुछ प्रश्न पूछा जाएगा, तो आप बिहार का बुक एक ले लीजिएगा, लूसेंट का, बिहार का लूसेंट का बुक आता है जो काफ़ी अच्छी बुक है, ये आपको BPSC में भी काम करेगा और बिहार एसआई में भी आपको ये काम करेगा, ठीक है। हाँ, और ये लूसेंट ऑब्जेक्टिव जो है ये भी आपको BPSC में काम करेगा और बिहार एसआई में भी ये काफ़ी काम करेगा आपको। और देखिए आरएस अग्रवाल के आप मैथ ले सकते हैं, ठीक है। आप मैथ के लिए क्या कीजिएगा, क्योंकि मेन में आपको मैथ पूछा जाएगा तो आरएस अग्रवाल काफ़ी है आपके पास। आरएस अग्रवाल की बुक आती है मैथ की, है ना, ये काफ़ी अच्छी बुक है, तो आर एस अग्रवाल का बुक ले लीजिएगा मैथ का, ये काफ़ी अच्छी बुक है, इससे ज़्यादा आपको नहीं पूछा जाएगा। और रीजनिंग आपको दो चार पाँच रीजनिंग पूछा जाता है, तो इसमें आपको घबराना नहीं है, काफ़ी ईजी रीजनिंग पूछा जाएगा, आप आराम से बना सकते हैं उसको। तो ज़्यादा आपको रीजनिंग के लिए किताब खरीदने की ज़रूरत नहीं है। और देखिए एक बुक आपको और लेना है दोस्तों, महेश कुमार बरनवाल। महेश कुमार बरनवाल का ये बुक आता है, ये एक सिक्स टू ट्वेल्व, ठीक है, सिक्स टू ट्वेल्व आता है आपको सार संग्रह, है ना, सार संग्रह ये बुक आता है महेश कुमार बरनवाल का, आपको मिल जाएगा, ऑनलाइन भी मिल जाएगा और आपको मार्केट में भी मिल जाएगा। ये काफ़ी अच्छी बुक है, ये आपको BPSC के लिए भी भी आई है और आपको एसआई के लिए भी पी भी आई है। ये आपको काफ़ी अच्छी बुक है, आपको एनसीईआरटी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है एसआई के लिए। तो आप जितना मैंने बुक बताया, अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी है। पीटी भी क्वालिफाई कर जाइएगा हंड्रेड परसेंट और मेंस भी आप क्वालिफाई कर जाइएगा हंड्रेड परसेंट। तो आपको क्या-क्या बुक लेना है, लूसेंट का ऑब्जेक्टिव लेना है, क्वेश्चन बैंक एक ले लेना है, जो पिछले साल में जितना भी एग्जाम हुआ है बिहार एसआई का उससे संबंधित आपको एक ले लेना है, और उसको एक बार नहीं दो से तीन बार आपको चार बार बनाना है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि प्रीवियस ईयर से हमेशा एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। हम्म, और एक प्रैक्टिस सेट आपको बहुत ज़रूरी है कि प्रैक्टिस सेट आपको एक लेना है, ठीक है। और मैथ के लिए आर एस अग्रवाल का बुक आता है, वो आप ले लीजिएगा। और बिहार से संबंधित आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, जैसे बिहार का इतिहास, बिहार की ज्योग्राफी, बिहार का भूगोल, बिहार का पॉलिटी, है ना। और देखिए तो इसके लिए आपको ले लेना है एक बिहार का लूसेंट का बुक आता है। एक बुक आपको और मैं बता रहा हूँ जो समसामयिक के लिए, यानी कि करेंट अफेयर के लिए, है ना। करेंट अफेयर के लिए आपको क्या लेना है, तो करेंट अफेयर तो मैं आपको करवाऊंगा ही, इसके साथ साथ आपको एक ले लेना है मतलब जो वार्षिक अंक आता है, ठीक है, यानी एक साल का आपको ले लेना है वार्षिक अंक, यानी दिसंबर, दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से लेकर के दिसंबर दो हज़ार बीस तक आपको मार्केट में मिल जाएगा वार्षिक अंक। यानी जो इसमें आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा बिहार एसआई में करेंट अफेयर से, ये आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एसआई में जो करेंट पूछा जाएगा लगभग वन ईयर पहले का, है ना, आप मतलब बिफोर वन ईयर, ठीक है, बिफोर वन ईयर से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है करेंट अफेयर, तो ये आपको देख लेना बहुत ज़रूरी है। तो वार्षिकांक आता है, प्रतियोगिता दर्पण का भी आता है, आपको किरण का भी आता है, और वो भी बहुत सारे प्रकाशन का आता है, तो आप देख लीजिएगा मार्केट में आपको मिल जाएगा ईजिली से। तो ये आपको पढ़ना जरूरी है। इसके अलावे मैं आपको क्या करवाऊँगा, तो इसके अलावे आपको आज 9 बजे से रात में, आज 9 बजे रात में आपको BPSC का टेस्ट चलेगा, ठीक है। BPSC का फुल टेस्ट चलेगा, यानी 150 मार्क्स का आपको 150 प्रश्नों का टेस्ट चलेगा। और कल यानी एक दिन चलेगा BPSC और एक दिन चलेगा आपको बिहार SI, ठीक है, एक दिन चलेगा बिहार SI। तो बिहार SI का जो टेस्ट होगा वो कल होगा रात में 9 बजे से। तो आपको अगर टेस्ट देना है तो आपको करना कुछ नहीं है, बस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आपको नोटिफिकेशन 9 बजे मिल जाए। आप आराम से आ जाइएगा और अपना टेस्ट दीजिएगा। और ये आपका चलेगा लाइव क्लास, ठीक, ये आपका लाइव चलेगा और इसमें पूरी तरीके से आपको इसमें डिस्कशन भी कराया जाएगा, प्रत्येक क्वेश्चन का आपको डिस्कशन कराया जाएगा, फुल डिस्कशन इसमें करवाया जाएगा दोस्तों, ताकि आपको कहीं भी कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। हम्म, तो ये है आपको बिहार SI चलेगा कल 9 बजे और आज चलेगा BPSC 9 बजे, तो ये याद रखिएगा। और इसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है और नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, यही कुछ सूचना देना था आपको। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन जरूर प्रेस करें और अपने दोस्तों को शेयर कर दे। आपके जो भी भाई बहन सगे संबंधी आपको तैयारी करना चाहते हैं तो उनको शेयर कर दे ताकि वो तैयारी में जुड़ सके, है ना, क्योंकि आपके पास ज़्यादा समय नहीं है, कभी भी आपको एग्जाम की घोषणा हो सकती है कभी भी, इसीलिए आप लोग अपना तैयारी को जारी रखें। तो ठीक है, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं आज रात में 9 बजे से। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।